पुराने नोट जमा कराने की सीमा को लेकर जर बैंक ने एक बार फिर यूटर ले लिया है अब बैंक खातों में 30 दिसंबर तक पांच हजार रुपए से जादा के पुराने नोट जमा कराने पर प्रतिबंध हड़ गया है सरकार एक बार में एक खाते में पुराने नोटों में पांच हजार रुपए से अधिक की रकम की सीमा को खत्म कर दिया है अब बिना पूश्टाज के बैंक खाते में 5,000 रुपए से जादा के पुराने नोट जमा होंगे जमा करता को अब बैंक अधिकारियों को अभी तक पैसा जमा ना कराने की वज़य नहीं बतानी होगी RBI निस बाबत नोटिफिकेशन जारी करते हुए कहा कि जिन बैंक खातों के साथ Know Your Customer उपलब है उनमें 5,000 रुपए से जादा जमा पर कोई पावंदी नहीं रहेगी आपको बता दें कि RBI ने सुमवार को एलान किया था कि 30 दिसंबर 2016 तक 5,000 रुपए से अधिक की रकम एक अकाउंट में एक ही बाट जमा करवा सकेंगे 5,000 रुपए से जादा की रकम के वाइसी खातों में ही जमा हो पाएगी लेकिन अब RBI ने अपना फैसला वापस ले लिया है तो पुराने नोट जमा कराने की सीमा खत्म कर दी गई है आपको बता दें कि RBI ने इसकी सीमा तैकी थी और विपक्षी दिलों ने रोज नए नियम बदलने को लेकर काफी सवाल खड़े किये हैं जिसके बाद अब RBI बैक फुट पर आ गया है देखते रहें डिबी लाई